फ्रेंट्स आज किस वीडियो में हम आपको टाई बादना सिखाएंगे सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने कॉलर को शेट के कॉलर को ऐसे उपर कर लेना है और उसके बाद फिर आपको अपने टाई इस तरह एक ऐसे डाल लेना है सीधी विल्कुल सीधी ऐसे रखना है यह उल्टी है यह सीधी है तो आपको सीधी तरफ से ऐसे टाई को डाल लेना है और इसका यह जो पार्ट है इसका यह पार्ट जो है इसको नीचे की तरफ लेना है इसको नीचे की तरफ लेना है यह नाचे यह UPH, बड़ा होपा, उपर यह नीचे और हढ़े जादा है तो इसको जादा लंबा इस पाठ पो रखेंगे तो एसे हम deserved हरा इसको सुखें टेलें यह आ हम आ इसे तरफ हैं इस तरह जाएंगे इस स्पार्ट को एसे ऐसे ले जा कि हम इसको फेल पर ऐपनेंगे अच्छे से और इस परिगर को हम हम जा आ जब हैस्ट", फिर थेsom.. और मुख कर लेंगा दीर हम अंदर से शर्ण हग anál रोगवायार इसमें एसमें। हम इसको इसके अंदर डालेंगे इसके अंदर ऐसे इस प्राट को हम ऐसे डालेंगे और इसको अंदर से डालने के बाद इसको एसे थोड़ा सा टाइट कर लेंगे तोड़ा सा और उसके बाद उतार लेंगे इसको बाहर निकालने के बाद इसको सेट करेंगे थोड़ा जो इसका समोसे जैसे शकल जो होती है तो केते हैं उसको सेट करेंगे थोड़ा सा अच्छे से उसको सेट करेंगे यह देखिए इसकी शकल बन गई अब उसके बाद फिर डाल लेंगे अपने गले में और यह बटन गले का बटन लगा लेंगे और गले का बटन लगाने के बाद इसको इसका छोटा वाला पार्ट जो है इसको लेकर ऐसे पकड़ेंगे ऐसे पकड़के इसको टाइट कर लेंगे ऐसे करके इसको अच्छे से टाइट कर लेंगे और इसको अच्छे से गले में इसके बाद कॉलर को सीधा तर रखें देखी दोस्तों ये तयार हो गई गुडबाई